ध्यान देने योग्य जरूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर जरूर सुने। नंबर एक, कमज़ोर हड्डियों से परेशान हैं तो करौंदे का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। करौंदे में कैल्शियम काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। नंबर दो गर्मा गर्म चाय पीने से जीभ जल जाए तो बर्फ़ का टुकड़ा लगा लें या फिर आइसक्रीम खाने से तुरंत ही राहत मिलती है। नंबर तीन, चेहरे पर स्टीम लेने से चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं, गंदगी निकल जाती है। नंबर चार, अमरूद और अमरूद की पत्तियों का सेवन करने से डायबिटीज़ के मरीजों को शुगर लेवल नियंत्रित करने में मदद मिलती है। नंबर पाँच, अगर दांतों में दर्द की समस्या है तो अमरूद की पत्तियों को चबाएँ और अमरूद की पत्तियों को पानी में उबालकर छानकर इसके पानी से कुल्ला करें और अमरूद के पत्तों की चाय भी दांतों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। नंबर छः, जिन लोगों के पैरों में कमर में बदन दर्द रहता है तो उन्हें हर श्रृंगार के पत्त पत्तियों को पानी में उबालकर छानकर इसका पानी पीने से बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। नंबर सात, कद्दू के बीज खाने से बाल लंबे और मजबूत होते हैं। नंबर आठ, एक कप पानी में एक चम्मच हल्दी डालकर उबाल कर पीने से सिर दर्द में राहत मिलती है। नंबर नौ, सुबह उठते ही लोग सबसे पहले आईना देखते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार यह शुभ नहीं होता है। सुबह उठते ही सबसे पहले भगवान के दर्शन करें। दिन भर की शुरुआत करनी चाहिए। नंबर दस, घर में लगी घड़ी से व्यक्ति का भाग्य जुड़ा होता है। बंद घड़ी बुरा होने के संकेत देती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार बंद घड़ी देखने से विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है। दिन के हर काम में बाधा आ सकती है। नंबर ग्यारह, सुबह उठते ही जूठे बर्तन देखने से शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। शास्त्रों के अनुसार रात में ही किचन साफ करके सोना चाहिए। जूठे बर्तन रखने से घर में दरिद्रता आती है। नंबर बारह, मान्यता है कि सुबह उठने के बाद पहली नज़र अपनी या अन्य की परछाई पर पड़ना अच्छा नहीं होता है। परछाई देखना राहु का संकेत माना जाता है। छाया देखने से मनुष्य तनाव या तनाव का माहौल पैदा होता है। दिन भर काम में मुश्किल आती है। नंबर बारह, सुबह उठते ही सबसे पहले हथेलियों के दर्शन करें। अब भगवान का नाम लेकर हथेलियों को चेहरे पर मल लें, फिर अपने दिन की शुरुआत करने के लिए प्रार्थना करें। इसके बाद जल पिए और सूर्य के को दर्शन करें। नंबर चौदह, खाना खाने से पहले पैर धो लिया करें, पेट में खाना जल्दी हजम हो जाता है। नंबर पंद्रह, चाय में कभी भी हल्दी या नमक नहीं डालना चाहिए, यह जहर के समान हो जाता है। नंबर सोलह, गुड़ के साथ गुड़ खाने से खून साफ होता है। रोजाना खाने के बाद गुड़ खाएं, पेट में गैस नहीं बनेगी। नंबर सत्रह, जब चने की दाल बनाते हो तो उसमें सौंफ का एक टुकड़ा, एक चम्मच सौंफ डाल दिया करें, बड़ी ताकतवर बनेगी। कोशिश करें रात को चावल ना खाएं, नुकसान करते हैं।
नंबर अट्ठारह, कभी भी बहुत ज़्यादा बड़े बाल नहीं रखने चाहिए, हमें उनको समय समय पर कटवाते रहना चाहिए। बड़े बाल की देखभाल के लिए हमें बहुत समय चाहिए होता है, वह हम मैनेज नहीं कर पाते हैं। इससे अच्छा है कि बाल हमेशा थोड़े छोटे रखें। नंबर उन्नीस, कभी भी दही सूर्यास्त के बाद ना खाएँ। दही का सेवन करने का सही समय सुबह और शाम का होता है। नंबर बीस, खाना खाने वक्त किसी चीज़ के बारे में ना ज़्यादा ना सोचें, गुस्से में कभी भी भोजन ना करें, पहले अपने आप को शांत करें फिर भोजन करें। नंबर इक्कीस, छोटी मोटी समस्याओं के लिए कभी भी अंग्रेजी दवा का सेवन ना करें। कुछ लोग रोज़ाना एक या दो टैबलेट ले लेते हैं, यह शरीर को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देती है। अंग्रेजी दवाओं का सेवन करने से हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं। नंबर बाईस, आंवला और शिकाकाई को बालों में लगाने से बाल काले, घने और लंबे होते हैं और मजबूत भी होते हैं। नंबर तेईस, हमें बहुत अधिक देर तक टीवी नहीं देखना चाहिए, इससे न सिर्फ आंखें खराब होती हैं बल्कि आपका टाइम टेबल भी ख़राब होता है। नंबर चौबीस, आजकल के बच्चे मोबाइल में चिपके रहते हैं, उन्हें मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और ना ही मोबाइल को अपने पास रखकर सोएं, इससे रेडिएशन का खतरा बना रहता है। नंबर पच्चीस, कभी भी रात का खाना खाते ही सोना नहीं चाहिए। रात का खाना खाने के बाद कम से कम 500 कदम पैदल चलने की आदत डालें। नंबर छब्बीस, हर रात में एक गिलास पानी में त्रिफला को भिगो दें, सुबह उसका पानी का सेवन करें, पाचन तंत्र में सुधार होता है। नंबर सत्ताईस, गले में अगर खराश खांसी हो रही है तो मुलेठी की चाय बनाकर पीने से बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। नंबर अट्ठाईस, तांबे के बर्तन में आठ से दस घंटे रखा हुआ पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल रहता है, साथ ही वजन कम करने में मदद मिलती है। नंबर उनतीस, अगर आप पूरे दिन में दो चम्मच पीनट बटर खा लेते हैं तो आपके पूरे दिन की प्रोटीन की ज़रूरत को पूरा करने में मदद मिलती है। नंबर तीस, सुबह खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वजन कम होता है। नंबर इकतीस, सुबह भीगे हुए चने खाने से याददाश्त तेज होती है, साथ ही आपके मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने में भी मदद करते हैं। नंबर बत्तीस, रोज़ सुबह आपको सबसे पहले एक से दो गिलास गुनगुना पानी पीना चाहिए। यह शरीर में टॉक्सिन्स पदार्थ को निकालना और पेट को साफ करने में बहुत ही ज़रूरी होता है। नंबर तैंतीस, सुबह नाश्ते में कुछ खाने के बाद ही आपको चाय पीनी चाहिए, यह सेहत के लिए नुकसानदायक साबित होती है। नंबर चौंतीस, कब्ज से पीड़ित लोगों को शाम के समय पपीते का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा फाइबर युक्त पदार्थ का सेवन करके भी कब्ज से राहत पाई जा सकती है। नंबर पैंतीस, खाना खाने के दौरान कभी भी पानी ना पिएं, इससे पाचन क्रिया पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। खाना खाने के हमेशा आधे घंटे बाद ही पानी पिएं। नंबर छत्तीस, रात के सोते समय अपने आसपास मोबाइल या मोबाइल फ़ोन या ना रखें। यह कनेक्ट होने वाली रेडियो रेडिएशन किरणें आपके दिमाग को सोने समय नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर सैंतीस, प्रतिदिन एक्सरसाइज या फिर योग का अभ्यास जरूर करें, यह आपके लिए गंभीर बीमारियों से बचाएगी। नंबर अड़तीस, रात के समय दही का सेवन करने से बचना चाहिए, यह म्यूकस के डेवलप होने की संभावना को बढ़ा देता है। नंबर उनतालीस, शाम के छः बजे के बाद ज़्यादा हैवी डाइट ना लें। नंबर चालीस, फ्रिज में रखे हुए ठंडे पानी का सेवन करने से बचना चाहिए। यह केवल गले के लिए नहीं हानिकारक होता, बल्कि आपकी सेहत को भी कई नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर इकतालीस, अपने दिन के काम के बाद विश्राम करने का समय ज़रूर निकालें। नंबर बयालीस, अपने दिनचर्या में पानी की मात्राएं बढ़ाएं। दिन में कम से कम आठ से दस गिलास, सात से आठ गिलास पानी ज़रूर पिएं। अपने शरीर को हाइड्रेट रखें। नंबर तैंतालीस, खाना अधिक नहीं खाएं। आहार में दही, ग्रीन टी, हरी सब्जियों को ज़्यादा से ज़्यादा लेने, खाना हमेशा कम और लेकिन पौष्टिक आहार होना चाहिए। नंबर चौवालीस, भोजन करते समय संयम रखें। रोटी के छोटे छोटे टुकड़े में और पूरी तरह से चबाकर खाएं। इससे आपका भोजन आसानी से पच जाता है और खाना खाने के बाद पेट भारी भी नहीं लगता है। नंबर पैंतालीस, चाय या कॉफ़ी की जगह गुनगुना पानी, नींबू पानी, छाछ, जूस या सूप का सेवन करना लाभकारी होता है। नंबर छियालीस, कभी भी बादाम या अखरोट को भिगोकर सेवन करते हैं, इससे जोड़ों की ग्रीस अर्थात ताकत बनी रहती है। अखरोट सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी हो, सेहत के लिए ज़रूरी होता है। Thanks for watching.